भाजपन इताम मनीश कर्ष्यप लोहरदगा पहुंचे लोहरदगा की योगी सेना हिंदू संगठन द्वारा आयोजित हनुमान मंदिर में 40 पाट और आरती में शामिल हुए वहीं उन्होंने चुनाओ को लेकर युवाओं से एक जुटता दिखाने और बढ़ चड़ कर वोट देने की अपील की मनीश कर्षप ने राजिस सरकार पर तुस्टी करन और भिस्टचार करने का आरोप लगाते हुए फिर से एक बार बांगलादेशी रोहंगिया घुस पैठियों का मामला उठाया उसे खतम करना जरूरी है और वो तभी खतम होगा जब जर्खंड के युवा आगे आएंगे और उन्हें जब गलत दिखेगा तो उस गलती का विरोध करेंगे तब यह सारी चीज़ें खतम होगा 1971 के बाद 6 कडोर से जादा बाहर के लोग जो है वो भारत में आके घुस पैटी तरीके से रह रहे हैं सुप्रीम कोट ने तीन दिन पहले यह आदेश दिया है कि उन सभी को जो है भगा देना चाहिए और एस्टेट गॉर्मेंट और सेंट्रल गॉर्मेंट को दोनों को साथ में मिलके भगाना चाहिए जारखंड की परतमान समय में सबसे बड़ा समस्य भरष्ट चार और जो बंगलादेशी और रोहंगिया जारखंड में घुस के डेमोग्राफी चेंज कर रहे हैं वो समस्य है तो सबसे पहले हमें इन समस्याओं से निपटना चाहिए और बंगला जारखंड में आ रहा है और 50,000 में आधार कार और 10,000 के आप लोग जुगी जोपड़ी बना दे रहे हैं गल रहे हैं हमारी सरकार आएगी ऐसे लोगों पे करवाई होगा और बंगला देशी को है हम लोग यहां से भगाएंगे न्यूस विंग के लिए लोहर दगा से प्रीतम कुमार की रिपोर्ट अच्छे सिमेंट के साथ अच्छा सरीया भी लगाईए तब ही तो ऐसा घर बनेगा जो पीडिया परते तो कौन सा टीम्ट लगाए अरे एक ही तो है भारत का सब सिर्भ भरोसे मन अच्छे सिमेंट के साथ लगाईए सिर्फ सलूजा गोल टीम्ट अब सही पकड़े हो कॉंट्रैक्टर बाबू सलूजा गोल टीम्ट बार मजबूती सब कुछ है